दोस्तों, आपका स्वागत है mybigguide smart class के रात आठ बजे वाले क्विज में। इस क्विज में हम आपसे प्रश्न तो पूछते ही हैं, साथ में उसके बारे में आपको जानकारी भी देते हैं।
My big guide smart class join करने के लिए सब्सक्राइब बटन के साथ घंटी ज़रूर दबाएं, जिससे नया वीडियो आए तो आपको सबसे पहले पता चले।
नमस्कार दोस्तों, मैं अभिमन्यु भारद्वाज आपका स्वागत करता हूं my big guide smart class में। और इस वीडियो में आपसे पूछने वाला हूं दस प्रश्न। ये सारे प्रश्न आपके सामने लाइव आएंगे और लाइव के दौरान आपको इस प्रश्न का सही उत्तर देना है। हर सही उत्तर के लिए आपको खुद को एक अंक देना है और वीडियो के आखिर में आपको ये तय करना है कि आपको कुल कितने अंक मिले। तो चलिए शुरू करते हैं आज का क्विज।
तो आज का हमारा पहला प्रश्न है, कंप्यूटर की घड़ी की स्पीड की गणना किस में की जाती है? Option number A gigabyte, option number B bit, option number C megahertz या ऑप्शन नंबर डी मेगाबाइट। आपका समय शुरू होता है अब। तो दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी मेगाहर्ट्ज। तो मेगाहर्ट्ज को समझने से पहले आपको थोड़ा सा हर्ट्ज के बारे में जानना होगा, सीपीयू क्लॉक रेट के बारे में जानना होगा और सीपीयू क्लॉक स्पीड को समझना होगा। प्रोसेसर के अंदर एक प्रकार की घड़ी होती है और वो एक सेकंड में जितनी बार घूमती है, यानी काउंटिंग करती है या जितना समय लेती है, उसे क्लॉक स्पीड कहते हैं। इस घड़ी की जो इकाई है वो हर्ट्स है। जैसे हमारी घड़ी की जो इकाई है वो सेकंड होती है। अब अगर आपके सीपीयू की क्षमता एक हर्ट्स है तो उसकी क्लॉक स्पीड एक राउंड पर सेकंड मानी जाएगी। दोस्तों, एक मेगा हर्ट्ज की जो वैल्यू होती है वो होती है टेन की पावर सिक्स हर्ट्ज, यानी अगर हम एक मेगा हर्ट्ज को हर्ट्ज में कन्वर्ट करेंगे तो वो होगा लगभग दस लाख हर्ट्ज के। तो आशा है आप सीपीयू क्लॉक के बारे में जान गए होंगे। अब बढ़ते हैं अपने दूसरे प्रश्न की तरफ। हमारा दूसरा प्रश्न है, WebSite का मुख्य पेज क्या कहलाता है? Option number A home page, option number B browser page, option number C search page या ऑप्शन नंबर डी बुकमार्क। आपका समय शुरू होता है अब। तो दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर है option number A home page. तो किसी भी WebSite का जो मेन पेज होता है उसे होम पेज कहते हैं। अब बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। हमारा अगला प्रश्न है, ऑपरेटिंग सिस्टम इनमें से किसको मैनेज करता है? Option number A memory, option number B processor, option number C input और output device, option number D उपरोक्त सभी। आपका समय शुरू होता है अब। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है उपरोक्त सभी को। तो दोस्तों, आपका जो ऑपरेटिंग सिस्टम होता है वो आपके कंप्यूटर की सारी गतिविधियों को मैनेज करता है। वो मेमोरी को भी मैनेज करता है, वो प्रोसेसर को भी मैनेज करता है, किस एप्लीकेशन को कितनी मेमोरी प्रोवाइड करानी है, किस एप्लीकेशन को कितनी प्रोसेस देनी है, आपकी इनपुट और आउटपुट डिवाइसेस को भी मैनेज करता है कि कौन-कौन सी डिवाइसेस से आपके कंप्यूटर में इनपुट आ रहा है और अगर आप कोई निर्देश देते हैं तो वो किस आउटपुट डिवाइस तक जाना है। ये सारी चीज़ें आपका ऑपरेटिंग सिस्टम मैनेज करता है। अब बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। हमारा अगला प्रश्न है, एफटीपी का पूरा नाम क्या है? Option number A file transfer protocol, option number B folder transfer protocol, option number C folder transaction protocol, option number D file transaction protocol. आपका समय शुरू होता है अब। तो दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है option number A file transfer protocol. दोस्तों फाइल ट्रांसफर प्रोटोकॉल एक इंटरनेट प्रोटोकॉल होता है, यानी नियमों का बंडल होता है, जिसमें TCP/IP connections के माध्यम से दो कंप्यूटर्स के बीच में फाइल का आदान प्रदान किया जाता है। अब बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। हमारा अगला प्रश्न है, वेबसाइट नाम में HTTP क्या है? Option number A host, option number B website का नाम, ऑप्शन नंबर सी प्रोटोकॉल या option number D top level domain. आपका समय शुरू होता है अब। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी प्रोटोकॉल। जैसा कि मैं आपको पिछले क्विज में बताया था कि HTTP एक इंटरनेट प्रोटोकॉल होता है जिसकी सहायता से आपको जो वेब पेज हैं वो डिस्प्ले होते हैं, आपके कंप्यूटर तक पहुंचते हैं। HTTP की फुल फॉर्म होती है हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल। तो आशा है आप समझ गए होंगे। अब बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। हमारा अगला प्रश्न है, प्रोसेसर के तीन प्रमुख भाग हैं। ध्यान से सुनिएगा, यहाँ पर हम प्रोसेसर के भागों के बारे में पूछ रहे हैं। तो ऑप्शन नंबर ए है ALU comma control unit comma register, option number B RAM comma ROM comma CD ROM, option number C ALU comma control unit comma RAM, option number D cache comma control unit comma register. आपका समय शुरू होता है अब। तो दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है option number A ALU control unit और रजिस्टर। तो आपके प्रोसेसर के ये तीन भाग होते हैं। पहला ALU जिसकी फुल फॉर्म है अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट, दूसरा CU जिसे हम कंट्रोल यूनिट भी कहते हैं, और तीसरा रजिस्टर। इन सभी से मिलके जो आपका प्रोसेसर है वो सारी प्रोसेसिंग करता है और आपको आउटपुट देता है। अब बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। हमारा अगला प्रश्न है, SMPS का पूरा नाम क्या है? Option number A service meshed power shop, option number B switched mode power supply, option number C switched main power supply, option number D service main power supply. आपका समय शुरू होता है अब।
तो दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है switched mode power supply. SMPS के बारे में तो आप जानते ही होंगे, आपके सीपीयू को, आपके मदरबोर्ड को, आपके हार्ड डिस्क को, सभी चीज़ों को एसएमपीएस के माध्यम से पावर सप्लाई प्रदान की जाती है। तो जिस भी चीज़ को जितनी पावर सप्लाई की ज़रूरत है एसएमपीएस उतनी ही सप्लाई उसको प्रोवाइड कराता है, जिससे आपका कंप्यूटर अच्छे ढंग से काम कर पाता है। अब बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। हमारा अगला प्रश्न है, कैश मेमोरी को कहा जाता है। ऑप्शन नंबर ए सीपीयू की memory, option number B USB memory, option number C RAM की मेमोरी या option number D hard disk की मेमोरी। आपका समय शुरू होता है अब। तो दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए सीपीयू की मेमोरी। असल में कैश मेमोरी सीपीयू का ही एक पार्ट होता है, यानी सीपीयू के ही भीतर होती है। और ये जो कैश मेमोरी होती है ये बहुत छोटी होती है लेकिन बहुत ज़्यादा तेज़ होती है, और जिन प्रोग्राम और निर्देशों को बार-बार इस्तेमाल किया जाता है उनको कैश मेमोरी अपने अंदर सुरक्षित कर लेती है। और प्रोसेसर जब भी कोई डेटा प्रोसेस करता है तो सबसे पहले कैश मेमोरी को ही चेक करता है। अगर वो फाइल उसे वहाँ नहीं मिलती है तो उसी के बाद वो रैम या प्राइमरी मेमोरी को चेक करता है। इसलिए कैश मेमोरी को सीपीयू की मेमोरी कहा जाता है। अब बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। हमारा अगला प्रश्न है, कंप्यूटर का बुद्धिमत्ता स्तर यानी आईक्यू होता है कितना, ये आपको बताना है। ऑप्शन नंबर ए असीमित, ऑप्शन नंबर बी शून्य, ऑप्शन नंबर सी पचास या ऑप्शन नंबर डी सौ। आपका समय शुरू होता है अब। तो दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है शून्य। जी हाँ, कंप्यूटर का बुद्धिमत्ता स्तर शून्य होता है, क्योंकि कंप्यूटर जो भी कुछ काम करता है वो सब उसको पहले से निर्देश दिए जाते हैं और उन्हीं के आधार पर करता है। कंप्यूटर खुद से कुछ भी नहीं सोच सकता। जितने सारे सॉफ्टवेयर्स काम करते हैं, जितने सारे भी कंप्यूटर एक्शन लेता है, वो सब हमारे द्वारा ही उसको कमांड दी जाती हैं और पहले से उसके अंदर निर्देश फीड रहते हैं। अगर कंप्यूटर के अंदर कोई भी निर्देश फीड नहीं होगा तो वो खुद से सोच के कुछ भी काम नहीं कर पाएगा। इसीलिए कंप्यूटर का जो बुद्धिमत्ता स्तर यानी आईक्यू होता है वो शून्य होता है। हमारा अगला प्रश्न है, निर्वात ट्यूब यानी वैक्यूम ट्यूब का इस्तेमाल किस पीढ़ी के कंप्यूटर्स में हुआ था? ऑप्शन नंबर ए पहली पीढ़ी के कंप्यूटर्स में, ऑप्शन नंबर बी दूसरी पीढ़ी के कंप्यूटर्स में, ऑप्शन नंबर सी तीसरी पीढ़ी के कंप्यूटर्स में या ऑप्शन नंबर डी चौथी पीढ़ी के कंप्यूटर्स में। आपका समय शुरू होता है अब। सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए पहली पीढ़ी के कंप्यूटर्स में। पहली पीढ़ी के कंप्यूटर्स को 1942 से 1955 के बीच में बनाया गया था और ये जो कंप्यूटर्स थे इसमें डायोड बल्ब, निर्वात ट्यूब का इस्तेमाल किया गया था, इसलिए इनका नाम डायोड भी रखा गया था।
और डायोड का इस्तेमाल करके जो पहला इलेक्ट्रिक कंप्यूटर बनाया गया था उसका नाम एनिक रखा गया था। तो आज का क्विज यहीं पर समाप्त होता है।
आशा है दोस्तों ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमें कमेंट करके अपना स्कोर ज़रूर बताइए। हम कल रात आठ बजे आपके लिए फिर ऐसा ही क्विज लेके आने वाले हैं जो आपके ज्ञान में और ज़्यादा बढ़ोतरी करेगा। तो मिलते हैं हम अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।